Welcome back students. So today we are gonna start a new chapter from your class 7 science book which is heat. Chapter 3 में हमने देखा कि वुलन क्लॉथ्स हमें एनिमल फाइबर से मिलता है और हम ये भी जानते हैं कि कॉटन क्लॉथ हमें प्लांट फाइबर से मिलता है। हम इन एनिमल फाइबर का यूज़ करते हैं जब विंटर सीज़न चल रहा हो। हम इन कपड़ों को पहनकर वार्म फील करते हैं, जबकि अगर हम देखें तो समर्स में हमें लाइट कपड़े पहनना पसंद है, लाइक कॉटन क्लॉथ। इन्हें पहनकर हम सूदिंग फील करते हैं। कॉटन क्लॉथ्स लाइट और कंफर्टेबल तो होते ही हैं, लेकिन ये साथ-साथ गुड रिसेप्टर्स भी होते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि हीट चैप्टर से फाइबर टू फैब्रिक का क्या कनेक्शन है। You might have wondered why particular type of clothes are suitable for a particular season. So in this chapter we shall try to seek answers to some of these questions. हम अक्सर हीट वर्ड यूज़ करते हैं और उससे ये समझते हैं कि समथिंग दैट फील्स वार्म। अगर साइंस के हिसाब से हीट एक फ्लो ऑफ एनर्जी है जो warmer object से कूलर ऑब्जेक्ट की तरफ जाता है। In our day to day life we come across numbers of things. Some of them are hot and some of them are cold. Tea is hot but ice cream is cold. यहाँ पर हमने देखा कि एक ऑब्जेक्ट हॉट है तो दूसरा कोल्ड है। और भी हम जानते हैं कि कुछ ऑब्जेक्ट हॉट हॉटर भी होते हैं, कोल्ड से ज़्यादा कोल्डर भी होते हैं, कोल्डेस्ट भी होते हैं। तो हमें ये कैसे मालूम होगा कि कोई ऑब्जेक्ट हॉट है या कोई ऑब्जेक्ट कोल्ड है? या हम ये कैसे पता लगाएं कि कोई ऑब्जेक्ट कितना ठंडा है या कितना गर्म है? आमतौर पर हम किसी भी चीज़ का पता लगाने के लिए कि वो ठंडा है या गर्म है, हम उसे टच करते हैं। क्या हम सारी चीज़ों को टच करके पता लगा सकते हैं कि वो ठंडा है या गर्म? एक एग्जाम्पल देखते हैं। क्या आप इस आयरन को टच करके बता सकते हैं कि ये ठंडा है या गर्म? या फिर आप इस खौलते तेल को देखकर बता सकते हैं कि ये कितना गर्म हो सकता है? हमारा सेंस ऑफ टच कितना रिलायबल है, हम उस पर कितना भरोसा कर सकते हैं? इसी सवाल का जवाब जानने के लिए हम एक एक्टिविटी देखेंगे। इस एक्टिविटी में आपको तीन बीकर्स की ज़रूरत होगी, तीन एम्प्टी बीकर्स की, और उन्हें ए, बी और सी से लेबल कर दीजिए। एंड देन बाउल ए में आपको आइस कोल्ड वाटर रखना है और बाउल सी में ल्यूक वार्म या टैप वाटर रखना है। And the bowl B should be filled with warm water. Warm water in the sense कि इतना बस जो आप बेयर कर सकें, इतना भी ज़्यादा गर्म नहीं कि डालते ही हाथ जल जाए। अब यहाँ पर करना क्या है, अपने राइट हैंड को बाउल ए में डालना है और अपने लेफ्ट हैंड को बाउल बी में डिप करना है टू टू थ्री मिनट्स, और इसके बाद अपने हाथ को निकाल लेना है। अब अपने दोनों हाथों को बाउल सी में डालना है जो कि ल्यूक वार्म वाटर से फिल्ड है। Now notice the feel of touch on your fingers of your left and right hand. क्या आपके दोनों हाथ सेम फील कर रहे हैं? इफ़ नो देन व्हाट? आपका right hand finger bowl C में जाने के बाद वार्म फील कर रहा होगा, जबकि आपका left hand finger bowl C में डिप करने के बाद कोल्ड फील कर रहा होगा। तो इस एक्टिविटी से हम ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारा सेंस ऑफ टच कितना ट्रस्टवर्दी है, कितना भरोसा कर सकते हैं हम इस पर। आखिर कोई तो ऐसी चीज़ होगी जिसकी हेल्प से हम पता लगा सकते हैं कि कोई चीज़ ठंडी है या गर्म। तो सबसे पहले हम किसी भी ऑब्जेक्ट का Temperature चेक करते हैं ये जानने के लिए कि वो चीज़ कितना गर्म है या कितना ठंडा। Temperature की हेल्प से हम किसी दो ऑब्जेक्ट के बीच में डिफरेंस क्रिएट कर सकते हैं और ये पता लगा सकते हैं कि पहला ऑब्जेक्ट दूसरे ऑब्जेक्ट से कितना हाई है और या कितना लो है इन Temperature. Temperature मेज़र करने के लिए हम एक इंस्ट्रूमेंट की हेल्प लेते हैं जिसे हम Thermometer कहते हैं। आई होप कि आप सबने लाइफ में कभी ना कभी Thermometer ज़रूर देखा होगा। ये इवेंट ऑलमोस्ट सबकी लाइफ में आ ही जाता है, घर का फैमिली मेम्बर या फिर आपको ही कभी ना कभी फीवर आया ही होगा जिसे चेक करने के लिए आप Thermometer का यूज़ करते हैं। अब Thermometer दो टाइप्स के होते हैं। First one is clinical thermometer and the next is laboratory thermometer. Clinical thermometer को हम डॉक्टर्स Thermometer भी कहते हैं। इसे हम अपना बॉडी Temperature या एनिमल्स के बॉडी Temperature मेज़र करने के लिए यूज़ करते हैं। अब देखते हैं कि क्लिनिकल Thermometer दिखता कैसा है। क्लिनिकल Thermometer कुछ इस तरह का दिखता है। ये पूरी ग्लास बॉडी होती है। इसके एंड पॉइंट में एक ग्लास बल्ब होता है जिसमें प्योर मरकरी फील्ड होता है और इसमें एक नैरो कंस्ट्रक्शन होता है, एक उभार होता है जिसे हम किंक कहते हैं। जब आप इसे अपने मुंह में रखते हैं या अपने आर्मपिट में रखते हैं तो ये मरकरी जो है वो एक्सपैंड होने लगता है और एक सर्टेन Temperature पर जाकर रुक जाता है। और जब आप इसे अपने मुंह से बाहर निकालते हैं तो ये अपने इनिशियल पोजीशन पर नहीं आता है, ये पीछे नहीं आता है और इस वजह से हम या डॉक्टर्स बॉडी Temperature को आसानी से मेज़र कर लेते हैं। लेकिन अगर हम Thermometer को जर्क देते हैं या झटका देते हैं तो ये फिर से पीछे आ जाता है, अपने इनिशियल पोजीशन पर आ जाता है। और ऐसा हम तब करते हैं जब हम Temperature चेक कर चुके होते हैं किसी बॉडी का। Thermometer में इन सब के अलावा आपको एक और चीज़ देखने को मिलेगी जो कि है Temperature scale, जिसे हम मेज़र कर सकते हैं कि हमारा Temperature कितना हाई है या कितना लो है। और ये Temperature scale हम सेल्सियस में मेज़र करते हैं जिसे हम डिग्री सेल्सियस से डिनोट करते हैं। Temperature स्केल्स और भी कई टाइप के होते हैं जैसे फ़ारेनहाइट स्केल या केल्विन स्केल जिसे हम एब्सोल्यूट स्केल भी कहते हैं। लेकिन इंडिया ने सेल्सियस स्केल को अडॉप्ट किया है, इसलिए हम उसी के बारे में पढ़ेंगे इस चैप्टर में। तो आज का वीडियो यहीं पर ख़त्म होता है। न्यू टॉपिक्स हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को हिट करें ताकि न्यू नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।